कुकू टीवी अरे भाई दो प्लेट प्यास के पकोड़े और एक प्लेट आलू के पकोड़े दे दो ये लो भाई अरे भाई मैं तुमसे रोज पकोड़े खरीदता हूँ कभी तो कुछ पकोड़े जादा दे दो भाई मैं माप से साधा अपने घर वालों को भी नहीं देता लेना है तो लो, वरना आगे बढ़ो ठीक है, दे दो सुधान्शू के परिवार में उसकी पतनी सुधा थी आ गए आप, मैं आप ही का इंतजार कर रही थी पता है, मेरे सहली के पती ने उसे नया हार दिलवाया है और एक आप है, जो कभी कुछ नहीं दिलवाते हो अच्छा, पिछले महीनों तो तुम्हारे लिए नई साड़ी लाया था हाँ हाँ, याद है, वो भी सेल में से सेल हो या ना हो, पर मैंने लाई तो थी न तुम जैसा कंजूस पती मैं कभी नहीं देखा हर महीने अपने लिए नए नए कपड़े खरीदते रहते हो और एक महने तुमने मेरे लिए साड़ी क्या खरीद ली तो इतना बोल रहे हो क्यों ना खरीदूं, आखिर पैसे भी तो मैं ही कमाता हूँ सुधान्शू स्वभाव से मतलबी था, वो सिर्फ अपना भला सोचता था सुधान्शू के पकोड़े की दुकान अच्छी चल रही थी, उसकी आमदनी भी बहुत अच्छी थी अच्छानक एक दिन सुधान्शू के दुकान के सामने एक और ठेला खुला गौरव का आलू पफ का ठेला, नया ठेला देखकर ग्राहक वहाँ चले गए अरे भाईया ये क्या है? ये शहर के मशहूर आलू पफ है, दीदी आप एक बार खाओगी तो बार बार मांगोगी ठीक है भाईया दे दो अभी लीजे गौरव ने उस औरत को आलू पफ दिया औरत ने आलू पफ चखा और वो खुश हो गई ये तो बहुत अच्छी है, अपसे मैं रोज यही खाऊंगी वैसे भी कौन उस कंजूस पकोडे वाले से पकोडे खरीदेगा? सुधान्शू के कई ग्रहक पकोडों के बदले आलू पफ करीदने लगे और एका एक सुधान्शू के ठेले पर रहने वाली भीड अब गवरव के ठेले पर आ गई थी ये देख कर सुधान्शू परेशान था ये आलू पफ वाला नया है कुछ दिनों में लोग इसे भुला कर वापस पकोडे खाने लगेंगे सुधान्शू खुद को तसल्ली दे रहा था है दिन बीते पर गवरव के आलू पफ वाकई में अच्छे थे इसलिए ग्रहक अभी भी उसी के ठेले पर दिखते थे इस आलू पफ वाले ने तो मेरा धंधा ही चौपट कर दिया पता नहीं कहां से आ गया अगर ये नहीं होता तो सब कुछ अच्छा ही चलता सुधान्शू सोचने लगा कि कैसे वो गवरव को अपने रास्ते से हटाएगा गवरव बहुत खुश था आते ही उसका व्यापर चल पड़ा था ये भगवान तिरा लाख लाख शुकर है तुने मेरी मुसीबत हल कर दी गवरव स्वभाव से भी बहुत भोला और दयालू था जब भी उसके ठेले पर कोई गरीब आता वो मुफ्त में उन्हें आलू पफ खिलाया करता था गवरव की सारी हरकते सुधानशु गवर से देख रहा था ये तो बहुत ही भोला है इसे तो आसानी से बेवकूफ बनाया जा सकता है पर पहले मुझे से दोस्ती करनी होगी और फिर इसी सोच से सुधानशु ने गवरव से बाते करना शुरू कर दिया अरे भाईया क्या हाल चाल सर्फ बढ़िया है आप बताईए सुना है आपके आलू पफ बहुत ही स्वादिस्ट है कभी हमें भी खिलाये अरे अभी लीजिये गवरव ने सुधानशु को आलू पफ दिया सुधानशु ने वो चक्खा अरे वाई ये तो बढ़िया है एक डम नया आइटम है खाकर मज़ा आ गया आपको अच्छा लगा न यही काफी है ये आइटम तो आपको बड़ी दुकान खोल कर बनाना चाहिए चाहता तो मैं भी यही हूँ पर दुकान खोलने के लिए पैसा नहीं है हम् वैसे मैं भी दुकान खोलने वाला हूँ अगर तुम्हें ठीच लगे तो एक साथ दुकान खोलते हैं जिसमें दो काउंटर होंगे तो मालू कॉफ बेचना और मैं अपने पकोडे मतलब पार्टनर्शिप हाँ वही मैंने तो बड़े बाजार में एक दुकान भी देख रखी है बाँ ये तो अच्छा होगा बड़े बाजार में अच्छी विक्री भी होगी हाँ वो तो है मैं तो कब से किसी को ढून रहा था जो आधे पैसे भरे और मेरा पार्टनर बन जाए बड़े बाजार में दुकान का खर्च कितना है यही कोई 6 लाख मेरे पास 3 है और 3 की जरूरत है ठीक है मैं देता हूँ आपको कल बताता हूँ ठीक है भईया सुधानशु गौरव को अपने जाल में फसा रहा था गौरव घर गया और वहाँ उसने ये सब अपनी पत्नी लता को बताया ये तो बहुत अच्छा है मेरे पास 1.5 लाख तो हैं पर बाकी के 1.5 लाख कहां से करो आप उसकी शिंता मत कीजी मेरे ये गहने कब कामाएंगे आप उन्हें गिर्वी रख दीजी और फिर जब आपके पास पैसे आ जाये तो छुड़वा लेना ठीक है यही सही रहेगा गौरव ने लता के सारे गहने गिर्वी रख दिये और बैंक से अपने बचत किये हुए पैसे भी निकाल लिए भया पैसो का इंतजाम हो गया है अरे वा तो तुम चलो कल हम दोनों मिलकर वो दुकान खरीदते हैं ठीक है भया गौरव और सुधानशु ने मिलकर मालिक को पैसे दिये और फिर मालिक ने सुधानशु को दुकान की चाबी दे दी आकिर हमारा सपना पूरा हो गया हाँ अब एक काम करो तुम अपने ठेले पे जाओ मैं हाँ मरम्मत और दो काउंटर लगवाने का काम समालता हूँ कम से कम उसी वीश में तुम कुछ तो कमालोगे ठीक है भईया गौरव अपने ठेले पर कहचा और आलू पफ बेचने लगा कुछ दिन बीद गए सुधानशु का पकोड़े का ठेला बंध ही था एक हफते बाद जब गौरव दुकान देखने गया तो उसने देखा कि सुधानशु पहले से वहाँ पकोड़े बेच रहा था और दुकान में बस एक ही काउंटर है अरे भईया काउंटर तो मस्त है लेकिन मेरा काउंटर कहा है कैसा काउंटर कौन सा काउंटर ये दुकान मेरी है यहां बस एक ही काउंटर रहेगा यह तो सरासर धोके बाजी है इस दुकान के आधे पैसे मैंने दिये है अच्छा, तुम्हारे पास कोई सबूत है और अगर हैं, तो जाकर मेरे खिलाफ रिपोर्ट लिखवाओ गौरव की समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे उसकी सारी जमापूंजी बरबाद हो गई थी गौरव रोते हुए जंगल की और चल पड़ा ए भगवान, यह क्या कर दिया? मैंने क्या सोचा था और यह क्या हो गया? इससे अच्छा तो मुझे मार ही देता गौरव का रोना सुनकर व्रुक्ष देवी उसके सामने आई गौरव, तुम्हें परिशान होने की जरुरत नहीं तुम तो एक अच्छे इंसान हो तुमने कई लोगों की मदद की है और वही अच्छा ही आज तुम्हारे काम आएगी वो कैसे? इस पेड के तने में हाट डालो जो भी तुम्हें मिलेगा वो तुम्हारा है ठीक है गौरव ने पेड के तने में हाट डाला तो उसके हाथ में सोने के सिक्के लगे गौरव ने मुठी भर के सिक्के बाहर निकाल लिए धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद, इस सोने से मेरी जिन्दगी बदल जाएगी याद रहे, अच्छे काम करना मत भूलना मैं हवेशा लोगों का भला करते रहूँगा गौवरव ने लता के गहने छुडवा लिये, नया घर ले लिया और एक दुकान भी खरिद ली आखिर उसे जो भी चाहिए था वो सब मिल गया वहाँ दूसरी और सुधान्शो के बुराई की वज़े से उसका व्यापार डूब गया उसे दुकान बेचनी पड़ी और वो वापस रोड पर आ गया इसलिए कहते हैं कर भला तो हो भला और कर बुरा तो हो बुरा अशुक खेतों में मज़दूरी का काम करता था वो एक अनात था, उसका कोई नहीं था रोज रास्ते में उसे एक आम का बगीचा दिखा करता था अशुक रोज ताजे-ताजे रसीले आमों को देखा करता था उसका बड़ा मन होता था कि वो आम खा सके पर उस बगीचे में एक मोटा सेठ हमेशा चिला रहा होता है अरे निकम्मों, तुम लोगों को काम करने की तनखा देता हूँ, काम करो उस सेट की आवाज सुनकर अशोक चुप चाप अपने रास्ते चला जाया करता था एक शाम की बात है, अशोक खेट से लौट ही रहा था, तो उसका ध्यान आम के बगीचे पर गया क्या बात है, आज कोई आवाज नहीं आ रही है, लगता है आज सेट कहीं बाहर गया होगा अशोक बगीचे में ज्हांकने लगा, तो उसका ध्यान एक आम पर पड़ा, जो बगीचे के बाद पे लटक रहा था वा, लगता है वो आम पेड से गिर कर बाड पर लटका है, मैं निकाल लेता हूँ अशोक बाद पर चड़ने लगा, और नीचे कुद गया, उसने आम निकाल लिया अरे चोर, मेरे बगीचे से आम चुरा रहा है वो सेट चीकता हुआ, उसके पीछे आया मैंने चोरी नहीं की है सेट जी अच्छा, सारे आम जूट बोल रहे हैं नहीं सेट जी, मैंने चोरी नहीं की है ये आम बार पर लटका था, मैंने तो बस इसे बार से उठाया ये आम है तो मेरे ही बाग का ना, तूने बिना इसके पैसे दिये, इसे उठाया ये चोरी ही तो हुई, चाहूं तो अभी पुलिस बुला कर तुझे गिरफदार करवा सकता हूँ नहीं नहीं, नहीं सिर्जी, आप ये आम रख लीजे, आप मुझे माफ कर दीजे हाँ हाँ, निकलो यहां से, आइंदा मेरे बगीचे के आज पास भी नहीं दिखना पैसे वैसे तो होते नहीं है, और चले आते हैं, मुफ्त के आम खाने अशोक उस बगीचे से आगे बढ़ गया, वो अपने गाव की और पहुचा, तो उसने देखा कि वहाँ एक बूढ़ी औरत आम के टोकरी के पास खड़ी थी अरे बेटा, जरा इस टोकरी के उठाने में मेरी मदद कर दो अशोक बूढ़ी औरत के पास गया अरे अम्मा, ये तो बहुत भावी लग रहा है, क्या आप अकेले उसे उठा पाएंगी? हाँ बेटा, अब पेट के लिए इतना तो करना ही होगा अम्मा, आज आपकी ये टोकरी मैं उठाऊंगा, हाब चलिए मेरी वज़े से तुम क्यों कश्ट उठाऊगे बेटा? अरे अम्मा, मैं आपके बेटे की तरह हूँ, मुझे उठाने दीजे अशोक ने वो टोकरी उठा ली और चलते चलते अम्मा से बाते करने लगा अम्मा, टोकरी भरी हुई है, क्या आज जादा विक्री नहीं हुई? नहीं बेटा, आज ग्राहक तो आये थे, पर वो इतना मोल भाव कर रहे थे कि मेरा मुझेल भी ना निकाले जिन्दगी बहुत कठिन है, और अगर भरी हुई टोकरी घर ले जानी पड़े, तो और भी दुख होता है मैं समझता हूँ चलते चलते वो लोग भीर भाड़ वाले इलाके में पहुचे, अशोक ने टोकरी नीचे रख दी ताजे रसीले आम ले लो, आम, ताजे मीठे आम ले लो अशोक की आवाज सुन, कुछ ग्राहक उसके और आकरशित हुए और उन्होंने अम्मा से आम खरी दे, और उन्हें पैसे दिये लगभग आधे आम बिग गए, और अम्मा के चेहरे पर मुसकान आ गई कुछ देर बाद अशोक ने टोकरी वापस सिर पर उठाली और अम्मा के पीछे पीछे चलने लगा अशोक ने वो टोकरी अम्मा के घर में रख दी अम्मा, कल से मैं रोज आपकी मदद करने आऊँगा अरे बेटा, मेरी वजह से तुम इतनी परेशानी मत लो अम्मा, आप मेरी मा की तरह हो आपकी मदद करना तो मेरा फर्ज है उस बुड़ी औरत के आख से आसु आ गए एक तु है, जो बिना किसी रिष्टे के मेरी मदद कर रहा है और एक मेरा बेटा है, जो अपनी बुड़ी मा को बोड़ समझ कर अपना रिष्टा तोड़ चुका है अम्मा, आज से आप मुझे ही अपना बेटा समझ ये, मैं हूँ ना ठीक है बेटा अशोक अपने घर जाने के लिए निकल ही रहा था, कि अम्मा ने उसे रोका अशोक अम लेकर अपने घर के लिए निकल गया, अशोक ने बड़े चाव से वो आम खाए और फिर अशोक ने वो बीच अपने घर के पीछे आंगन में बो दी अगली सुबा अशोक उठा, और जैसे ही वो अपने घर के पीछे गया, तो वहाँ आम का एक विशाल पेड देख कर वो दंग रह गया अरे बाप रे, कल ही तो मैंने आम के बीज बोए थे, एक रात में पेड कहां से आ गया अशोक पेड के पास गया और उसने कुछ आम तोड़ लिये, वो जैसे ही आम तोड़ता, उसकी जगह पर दूसरा आम उप जाता देखते ही देखते अशोक के टोकरी भर गई ये आम के पेड में जरूर कोई जादू है, मुझे अम्मा से पता लगाना होगा अशोक अम्मा के घर गया अम्मा, कल मैंने जमीन में आम का एक बीज बोया, आज वहाँ विशाल पेड उग गया है एक रात में पेड ऐसा कैसे हो सकता है मैं भी हैरान हूँ, आप मेरे साथ चलिए अशोक ने अम्मा को वो पेड दिखाया अरे बाप्रे, ये तो जादूई है इस पेड में और भी जादू है क्या? आप इसका आम तोड़ कर देखिए अम्मा ने पास पड़ी लकडी की मदद से एक आम तोड़ा और तुरंट वहाँ दूसरा आम आ गया हे भगवान, बेटा ये तेरी अच्छाई का फल है कि भगवान ने तुझे ये जादूई आम का पेड दिया है तेरी सारी परेशानियों का समाधान है ये बस, मेरी नहीं, हमारी आपकी वज़ा से मुझे ये पेड मिला है क्या आप हमेशा मेरे साथ रहेंगी, मेरी मा बनकर हाँ, अशोक को मा मिल गई और अम्मा को बेटा वो लोग सस्ते दाम में अच्छे और रसीले आम बेच रहे थे फिर अम्मा और अशोक ने बाजार में आमों की एक बड़ी दुकान लगाई वो लोग सस्ते दाम में अच्छे और रसीले आम बेच रहे थे इसलिए उनकी अच्छी खासी कमाई हो रही थी वहाँ दूसरी और सेट के बगीचे के आम कोई खरीद ही नहीं रहा था अरे मन्नू भाई, इस बार अपने आम का ओर्डर नहीं डाला क्या बात है, मैंने तो पहले ही आम खरीद लिये हैं अच्छोक से उसके आम ताजे, रसीले और सबसे बढ़िया बात ये है कि उसके दाम भी कम है पर मन्नू भाई, मुझे माफ कीजिए सेट जी, मैं तो अपना मुनाफा ही देखूगा सेट ने जिस अशोक को एक आम के लिए इतना डाटा था, आज वही गरीब अशोक आम का व्यापारी बन चुका था देखते ही देखते अशोक अमीर बन गया, उसने बड़ा घर और गाड़ी भी खरीद ली अम्मा और अशोक एक साथ खुशी-खुशी रहने लगे, और ये सब जादुई पेड के जादुई आम की बज़े सी हुआ था जादुई आम ने अशोक को गरीब से अमीर बना दिया श्रीधर एक नारियल पानी वाला था, वो गली-गली घूमकर नारियल पानी बेचा करता था नारियल पानी, नारियल पानी नारियल पानी बेचकर उसे जो मुनाफ़ा होता, उसे वो दो हिस्सों में बाट देता घर लोटकर वो सारे पैसे अपनी पत्नी के हाथ में रख दिया करता था ये घर खर्च के लिए और ये कार्तिक की कॉलेज के लिए था अच्छा बात है मैं ये कॉलेज के पैसे अलग रख देती हूँ ठीक है और मीना ने वो पैसे गुल्लक में डाल दिये अच्छा अब आपका बुखर कैसा है कल रात को आपका शरीर तप रहा था बुखर गयब हो गया देखो मैं तो बिलकुल ठीक हूँ अच्छी बात है अगले महीने शिवा के कॉलेज का एडमिशन होगा उससे पहले मुझे और पैसे जमा करने है आप चिंता मत कीजिए सब हो जाएगा लेकिन आप अपना खयाल रखना आजकल आपके तब्यत कुछ ठीक नहीं लगती तुम भी ना मीरा अब मेरी उमर हो गई है तब्यत नरम गरम तो होती ही रहेगी हाँ वो तो है पर बढ़ती उमर के साथ इंसान को अपनी तब्यत पर खास खयाल रखना चाहिए तुम हो ना मेरी तब्यत का ख्याल रखने के लिए बाते बनाना को यह आप से सीखे तभी कार्तिक घर लोटा आ गया बेटा कैसा था अज का दिन बहुत अच्छा पापा बढ़ा इंसान बन बिलकुल पापा वेसे भी आप उसकी पढ़ाई के लिए इतना कुछ कर रहे है उसकी तरक्की होना तो तै है भगबान तुझे बहुत तरक्की दे मीना और श्रीधर अपने बेटे शिवा को दुआये दे रहे थे और आशा कर रहे थे कि उसका भविश्य बहुत ही उज्वल हो पर उन्हे कहा पता था कि उनकी सुखी जिन्दगी में दुखों का आगमन हो चुका है रात को सोते सोते श्रीधर अच्छानक जोर-जोर से खासने लगा उसकी खासी से मीना और शिवा भी उठ गए श्रीधर इतना खास रहा था कि वो सास भी नहीं ले पा रहा था मा, हमारे पापा को हॉस्पिटल लेकर जाना चाहिए हाँ हाँ शिवा आटो ले आया और मीना और शिवा श्रीधर को आटो से अस्पताल ले गए यहाँ डॉक्टर ने श्रीधर की जान्च की श्रीधर को एक इंजेक्शन दिया और वो आराम से सो गया क्या हुआ है पापा को? अभी कुछ नहीं बोल सकते मैंने कुछ टेस्ट लिखा है कल सुभा ये सब परवाने के बाद ही बता सकता हूँ कि इन्हीं क्या हुआ है ठीक है शिवा और मीना इसी बात से खुश थे कि श्रीधर फिलहाल ठीक था उसकी खासी रूप चुकी थी और वो आराम से सो रहा था अगली सुभ डॉक्टर ने श्रीधर के कुछ टेस्ट लिए उसके गले की कुछ जान्च की और फिर डॉक्टर ने शिवा और मीना को अपने केबिन में बुलाया आपके पती को थोट कैंसर है पर कैसे? वो तो पान बिडी सिगरेट कुछ नहीं खाते कैसे ये तो मुझे नहीं पता पर ये कन्फरम है कि उन्हें गले का कैंसर है अब हमें क्या करना चाहिए डॉक्टर? जल से जल उनकी दवाईयां शुरू करनी चाहिए और कुछ दिनों के लिए अगर वो घर पे आराम करें तो बहुत अच्छा होगा ठीक है क्या आब हम पापा को घर ले जा सकते हैं? हाँ, हमारी सारी जांच पूरी हो चुकी है ठीक है शीवा और मीना शृधर को घर ले आए शृधर ये सोच सोच के परेशान था कि उसकी दवाईयों का खर्चा कहां से निकलेगा पापा कुछ दिनों के लिए मैं नारियल पानी बेचता हूँ अगले दिन शीवा रोड़ पर नारियल पानी की हाथ गाड़ी लेकर निकला कुछ लोग शीवा से नारियल पानी खरीदने लगे शीवा नारियल पानी का ठेला लेकर फाइव स्टार होटेल के बाहर पहुचा नारियल पानी नारियल पानी होटेल का एक वेटर वहा था भाई दस मलाई वाला नारियल दे दो किसी को भी खोलना मत ठीक है शीवा ने उस वेटर को दस मलाई वाले नारियल दिये और पैसे ले लिये शीवा खुश था कि एक साथ दस नारियल बिक गए अगले दिन भी शिवा नारियल बेचते बेचते फाइव स्टर होटेल के बहार आया और उसके आवाज लगाते ही वेटर आ गया आज बीस मलाई वाले नारियल चाहिए अच्छी बात है शिवा ने एक बोरी में बीस मलाई वाले नारियल भरके दे दिये और अपने पैसे ले लिए ये सिलसिला कई और दिनों तक चलता रहा फिर एक दिन शिवा ने वेटर को पूछा भाई इन मलाई वाले नारियलों का तुम करते क्या हो? कोकोनेट शेक बना कर बेचता हूँ हमारे कस्टमर में बहुत डिमांड है कोकोनेट शेक की अच्छी बात है शाम के समय शिवा घर लोटा और अपने दोस्त के पास गया उसके दोस्त के पास मुबाईल फोन था अरे यार मेरी एक मदद करोगे क्या? बोलना यार ये कोकोनेट शेक क्या होता है? ये सर्च करके बताना ठीक है उसके दोस्त ने कोकोनेट शेक का एक वीडियो प्ले किया शिवा ने वो वीडियो देखा उसे समझ में आ गया कि कोकोनेट शेक बनता कैसे है फिर शिवा ने अपने दोस्त का शुकरिया किया और अपने घर लौट गया पापा, मैं नारियल के बद्दे नारियल का शेक बना कर बेचना चाहता हूं क्या मतलब? शिवा ने श्रीधर को बताया कि कोकोनेट शेक कैसे बनता है पापा ये बहुत आसान है पर बहुत अच्छे दामों पे विखता है हमें एक नार्यल के 30 रुपए मिलते हैं पर एक कोकोनेट शेक का 100 रुपए मिलेगा क्या तो ये बेच पाएगा कोशिश तो कर सकता हो न ठीक है मैं सुबा कॉलेज जाऊंगा और शाम में कोकोनेट शेक बेचूंगा इससे कुछ पैसे भी मिल जाएंगे ठीक है कुछ दिनों बाद श्रिधर की तबियत बहतर हो गई वो नार्यल पानी बेचने निकला और शिवा कॉलेज चला गया शाम को कॉलेज से लट कर शिवा ने अपना कोकोनेट शेक का बिजनेस लगाया ये तुम क्या बेच रहे हो? कोकोनेट शेक वो क्या होता है? मलाई वाले नार्यल का शेक healthy and tasty ठीक है एक दे दो शिवा ने उस आदमी को एक नार्यल शेक बना कर दिया अच्छा है उस आदमी के बाद बस एक ही कस्टमर शिवा के ठेले पर आया इतनी घंटों में बस दो कोकोनेट शेक भी के हैं मुझे कुछ और करना चाहिए शिवा मायूस पोकर घर लोटा वो सोच रहा था कि वो और क्या कर सकता था पापा कुछ तो और करना होगा पर क्या जिससे लोग आकरशित हो तूने निम्बू पानी वाले को देखा है ग्लास को जोर-जोर से हिलाते और उडाते हैं और कर्तब करते हैं ताकि लोगों का ध्यान उन पर जाए हाँ तू भी कर सकता है ऐसे चाय और फिर शिवा सोचने लगा कि वो अपने कोकनट शेक के साथ क्या कर सकता है और फाइनली उसे आइडिया मिल ही गया अगली शाम को जब शिवा ने अपने कोकनट शेक का ठेला खोला तो उसने लोगों को आकरशित करने के लिए नारियल को उड़ाया और फिर मलाई से नारियल शेक निकाल कर उसमें दूर से क्रीम डालने लगा क्रीम की एक धारा बनने लगी जिसे देखकर आसपास के लोग दंग रह गए मुझे एक कोकोनेट शेक, मुझे भी मुझे भी दो और उसके कर्तक को देखने के लिए लोग उससे कोकनेट शेक खरीदने लगे दो घंटे में ही शिवा के सारे नारियल खतम हो गए और उसने अच्छी खासी आमदनी कर ली वो खुशी खुशी घर लोटा और उसने ये खुश खबरी अपने मा पापा को बताई अगर ऐसे ही चलता रहा तो आपको काम करने की जरूरत नहीं है सब कुछ मैं समाल लूँगा आपका इलाज भी अच्छे से होगा पापा भगवान करे तो कामियाब हो जल्द ही शिवा मशूर हो गया शिवा के स्पेशल कोकनेट शेक को पीने के लिए दूर दूर से लोग आने लगे अब शिवा के परिवार को पैसो की बिल्कुल भी कमी नहीं थी श्रिधर का अच्छे से इलाज हो रहा था घर में सारी सुकसुविधाय थी और शिवा कॉलेज भी जा रहा था और ये सब शिवा के स्पेशल कोकनेट शेक की बदालत एक छोटे से आइडिया ने शिवा के परिवार के जिन्दगी बदल दी